हैं। वीरेंद्र जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ये महाराष्ट्र का जो संकट है, हर छः सात महीने में मुंह बाए हमारे सामने खड़ा रहता है, आ, मीडिया के सामने खड़ा रहता है, पॉलिटिकली भी खड़ा रहता है। आखिर क्या कारण है कि ये महाराष्ट्र विकास अघाड़ी उघार हो जाती है हर बार?
देखिए, जब से 2019 में 2019 में बीजेपी की सरकार आधी रात में सवेरे बनी थी और अगले दिन उसको इस्तीफा देना पड़ा।
उघार मतलब कि बिना कपड़े के।
लोग सो रहे थे, सवेरे उठे तो मुख्यमंत्री दूसरा हो गया।
हम्म।
इस देश में तमाम राजनीतिक ड्रामे हुए, लेकिन मुंबई देश की आर्थिक राजधानी है। महाराष्ट्र इस मामले में बहुत विकसित प्रदेश माना जाता है। 288 विधायक हैं वहाँ पर। बीजेपी बहुत दिनों तक उसको ऐसे खाली नहीं छोड़ सकती थी। वो चाहती थी चाहे जैसे सरकार बने, और अब ये मौका आया कि शिवसेना में आंतरिक विस्फोट हो गया। कोई कहे न कहे, लेकिन बीजेपी इस पूरे मामले में मजा पूरा लेगी और पर्दे के पीछे का क्या खेल है इसको लोग समझ रहे हैं। अगर एकनाथ शिंदे विधायक लेके राजस्थान जाते, झारखंड जाते, कहीं और जाते तो वहाँ से विधायक भाग सकते थे। गुजरात में बीजेपी की सरकार है, वहाँ से उद्धव ठाकरे छोड़ा भी ना पाएंगे, इसलिए वहाँ पर सुरक्षित रखा गया है। अभी बात आई राज्यसभा चुनाव में, फिर विधान परिषद चुनाव में, जब क्रॉस वोटिंग होने लगी धड़ाधड़ और भाजपा जीतने लगी विपक्ष में रहने के बावजूद, तीन राज्यसभा में भाजपा जीती और तीन उद्धव के गठबंधन, तो ये साफ हो गया कि वोट नहीं है फिर भी भाजपा जीत रही है। विधायकों में आक्रोश है, विधायक टूटने वाले हैं, जोड़ नहीं पाए। लेकिन इन सब के इतर कोई सरकार पांच साल के लिए चुनी गई, लेकिन गठबंधन की सरकारें डावाडोल रहती हैं। लोग सियासत में बड़े उच्च कोट की नैतिकता की बातें करते हैं, बड़ी दुहाई देते हैं, आदर्शवाद दिखाते हैं, लेकिन सत्ता पाने की खातिर नीचे गिरने का सबसे जो खेल होता है उसमें एक दूसरे को पटकनी देते हैं, पीछे न छोड़ने में तैयार रहते हैं, कोई भी कर्म करना पड़े। आप देखिए कि मध्य प्रदेश में सरकार डेढ़ साल चली थी कांग्रेस की, कमलनाथ की, उसके बाद वो गिर गई, वहां बीजेपी फिर वापस आ गई। इस देश में जहां जहां कमजोर सरकारें रही वहां बीजेपी देर सवेर वापस आ गई। बहुमत की सरकार भी डरती है। देखिए, केंद्र में जो सरकार होती है उसके पास राज्यपाल होता है, राष्ट्रपति होता है, वो जब चाहे तब दूसरी पार्टियों की सरकारों का खेल बिगाड़ सकती है। इतनी जरूर नैतिकता है कि बहुमत की सरकारों को गिराने में थोड़ा परहेज करते हैं।
पचपन विधायक हैं शिवसेना के, तिरपन है एनसीपी के, चौवालीस है कांग्रेस के, एक सौ बावन हुआ।
जी।
अब इसमें से तीस विधायक लेके वो भाग गए एकनाथ शिंदे, लेकिन नौ विधायक ऐसे हैं जिसमें एमआईएम भी है, समाजवादी पार्टी के दो दो विधायक हैं और नौ निर्दलीय अट्ठारह विधायक और हैं। ये 170 होता है आंकड़ा महाराष्ट्र का, उसमें से अगर 30 घटाएंगे तब उद्धव ठाकरे सरकार 140 पे रह जाती है और बहुमत 144 पे है, तो इसलिए सरकार अल्पमत में है।
जी।
अब ये सरकार गिर जाएगी, कभी भी गिरा सकती है। अब ये राज्यपाल के ऊपर है कि वो पाँच बजे सवेरे निर्णय करते हैं या दिन के उजाले में, क्योंकि महाराष्ट्र में तो सवेरे जब लोग सो रहे थे तब एक नई सरकार बन गई थी। अच्छा, कांग्रेस के पास ब्रजेश जी ले दे के कुछ छोटा मोटा एक लंगोटी बची है महाराष्ट्र में, वो भी बीजेपी खींच खांच के उसको नंगा कर देगी, वहां भी सरकार जाने वाली है। तो कांग्रेस एक राज्य से और खत्म हो गई।
हम्म।
सरकार जब से बनी तब से गृह मंत्री कहीं पर छापा, कहीं पर विवाद, पुलिस कमिश्नर, फिर अल्पसंख्यक मंत्री, ये सब जेल गए। सरकार डिस्टर्ब रही, पूरी ताकत से नहीं चल पाई। ये जरूर है कि उद्धव ठाकरे ने एक बार केंद्रीय मंत्री को रातों रात गिरफ्तार करा लिया, नारायण राणे को। एक वो बहुत बड़ा विवाद बना था। उसके बाद उद्धव ठाकरे कहीं सामने लड़ने नहीं आए, लेकिन अभी प्रधानमंत्री का कुछ दिन पहले दौरा था, वहां भी चूंकि गठबंधन में वो है, मुख्यमंत्री हैं, तो गए थे, मिलते जुलते रहते हैं।
जी।
लेकिन बीजेपी जहां मौका पाएगी सरकार बनाएगी। एकनाथ शिंदे को महाराष्ट्र के बाहर ज्यादा लोग नहीं जानते कि ये कितने बड़े नेता हैं, लेकिन महाराष्ट्र में लोग उनको बहुत बड़ा नेता मानते हैं। हम लोगों ने अब जाना कि एकनाथ शिंदे भी कोई मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं। अब तीस विधायक गुजरात में बैठे हैं, होटल से तस्वीरें आ रही हैं, बातें हो रही हैं, नैतिकता की दुहाई दी जा रही है और एक नया फार्मूला हेमंत जी ने बताया।
हम्म।
तो सियासत तो देखिए नंगी है, इसमें जो अभी कहा जाए वो दो घंटे बाद पलट जाए, कोई भरोसा है? सियासत कहती है कि मुझको उजाले में मत देखो, मैं सियासत हूं, मैं कपड़े नहीं पहनती हूं, तो हमें अंधेरे में रहने दो। तो ये उद्धव ठाकरे मिल जाए, देवेंद्र फडणवीस मिल जाए, भाजपा और शिवसेना मिल जाए, फिर कांग्रेस मुंह बाए खड़ी रहेगी।
ठीक बात जी।
वो, वो जो चाणक्य हैं पवार साहब, उनका तो वैसे भी ऑपरेशन हुआ है, बोलने उलने में उनको तकलीफ होती है।
तो इस देश में ढाई साल महाराष्ट्र में प्रदेश में सरकार चली है, ढाई साल और चलेगी, मध्यावधि चुनाव के आसार नहीं है। अब मुख्यमंत्री कौन बनेगा ये अलग बात है।
जी वीरेंद्र जी।
सबकी निगाहें थोड़ी देर में राजभवनों की ओर जाएंगी और राजभवन से बहुत सारे निर्णय होते हैं, लेकिन सियासत ब्रजेश जी कैसे है, उसके कितने रंग हैं, उसकी तुलना किससे किससे की गई है, उसको इस शेर में समझिएगा
हम्म। जी।
कि राजभवनों की ओर ना जाए फरियादें, पत्थरों में अभयंतर नहीं होता, और ये सियासत की तवायफ का दुपट्टा है, ये किसी के आंसुओं से नम नहीं होता।
बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी आपका, बड़े ही सरल भाषा में आपने समझा दिया।